हेलो एवरीवान स्वागत आप सभी का टोपर्स प्राइम चैनल में इस वीडियो में आज़म पढ़ेंगे स्टाटिक जी की का नेक्स टॉपिक हरियाना का उद्य या हरियाना का गठन आप कह सकते हैं ठीक है इंपोर्टेंट है टॉपिक क्योंकि यहां से कोशन एक्जाम में जरूर आता है क्योंकि यह जो मांग से रिलेटिर है कि सबसे पहले मांग किसने उठाई या पंजाब में जो था कब मिलाया गया था हरियाना को और हरियाना अलग कब हुआ तो यह बहुत सारे कोशन जो है इस टॉपिक से बनते हैं तो वो सारी चीजे जो हम इसमें वन कवर करेंगे ओके चलिए शुरू करते हैं देखें हरियाना के उध्या की बात कर रही है तो यह कोशन आता है अठाः सो तेतीस में हरियाना किस बाऄ था तो उत्तर प्रदेश के कानपूर का भाग था यानि उत्तर पश्च्मी प्रांत का भाग था हरियाना कब 1813 में फिर तो यह याद रखे, 1858 से पहले कहां पर था? उत्तर प्रदेश के कानपूर का भाग था हरियाना, उसके बाद 1858 में हरियाना को कानपूर में मिला दिया गया और 1966 तक वो पंजाब का हिस्सा रहा और 1 नमंबर 1966 को हरियाना अलग राज्य जो था बन गया था फिर बात आती है कि सबसे पहले जो थी अलग हरियाना बनाने की मांग किसने उठाई थी? तो सबसे पहली मांग उठी थी 1907 में, 1907 में लाला लाजपत्राय और आसफ अली ने जो थी सबसे पहले हरियाना को अलग करने की मांग उठाई थी उसके बाद 1925 में जो अखिल भारतिय मुस्लिम दिल्ली अधिवेशन हुआ था उसमें जो स्वागत समीती के अध्यक्ष थे पीर जादा मुहमद हुसैन इसने अरियाना को क्या कर दिया पंजाब से अलग करके दिल्ली में मिलाने की मांग रखी तो ये कोशन याद रखे अरि अरियाना को दिल्ली में मिलाने की मांग रखे ती पिर जादा मुहमद हुसैन ने फिर बात आती है 1928 की तो दिल्ली प्रदेश कमिटी ने इस मांग को वापस से दुराया किसको अरियाना को दिल्ली में मिलाने की मांग को फिर 1932 में अरियाना के जो रश्ट्रवादी नीता थे दीन बंदू गुप्त कब 9 सितंबर 1932 डेट याद रखेगा जिस जिसके डेट पता है वो सारी आपको पता होनी चाहिए क्योंकि एक्जामें पूछी जा सकती है तो 9 सितंबर 1932 को हरियाना के रष्टरवादी नीता दीन बंदू गुप्ता ने जो थी हरियाना को पंजाब से भिन मानते हुए हरियाना को अलग करने की मांग रखी थी अब दीन बंदू गुप्त ने तो पंजाब और हर्याना को अलग करने की मांग रखी लेकिन कुछ लोग इसके विरोध में भी थे वो नहीं चाहते थे कि पंजाब का विभाजन हो तो उसमें कौन-कौन थे? जैसे आरिया समाज हो गया हिंदू मासबा हो गई, जनसंग पार्टी हो गई इन्होंने क्या क्या था? पंजाब के विभाजन का विरोध किया था तो ये चीज़ भी इसमें याद रखेगा फिर बात आती है 1946 की 1946 में पटाभी सीता रमया ने अखिल बारत्य बाशाई कांग्रेश में दीन बंदू गूपता की मांग क्या कर दिया? समर्थन कर दिया जो दीन बंदू गूपता ने 1932 में जो मांग रखे थी उसका समर्थन किया पटाभी सीता रमया ने 1946 में फिर बात आती है 15 अगस्त 1947 को जब भारत स्वतंतर हुआ उस वक्त भी अर्याना जो था किसका भाग था? पंजाब का भाग था फिर 1948 में स्वतंतरता के पश्चात सबसे पहले अर्याना को प्रिथक करने की जो मांग रखे थी वो किस ने रखे थी? तारा सिंग ने रखे थी यह इंपोर्टैन्ट इसमें याद रखेगा ठीका है यह जो थे पंजाबी नेता थे तारा सिंग इन्हों ने जो थी एक पंजाब शेत्र और जहां पर हिंधी अभाशीक लोग थे, हिंदी शेत्र, छो पंजाबी जादा बोलते थे उसको पंजाबी शेत्र बना दिया और हें लेकिन जनता ने जो था इसको नहीं सिविकारदा, उन्हें यह चीद सही नहीं लगी, उसके बाद 1953 में, 29.21बr 1953 में सयद फजल अली के अद्यक्षता में केंद्र सरकार हम बारत सरकार ने जो था बाशा और संस्कृति के आदार पर राज्जो का पुनर गत्थन के लिए एक आयोग का अध्यक्ष encun कई उस एक का नाम किया था फजल अली आयोग और अध्यक्ष कفर से सयद फजल अली यह की उस सबसे पहला राज्य को इंसा बनाया गया था अंधर प्रदेश को बनाया गया था और उसी के लिए जो था ये गठित की गई थी ठीक है उसके बाद देखे ये चीज बस इसमें इतना ही आपको पता होना चाहिए ठीक है तो केंदर सरकार ने क्या किया था फिर अब जब उन्ह 356 को लागू कर दिया गया था लेकिन ये चीज भी जो थी वापस नहीं चली थे ओके फिर 1960 में मास्टर तारा चंद ने पंजाबी सूबे के लिए आंदोलन किया था किसने मास्टर तारा चंद ने और यहां पर आप देखेंगे ये था मास्टर तारा सिंग जिसने 1948 में मां उठाई थी 1965 में पंजाबी सूबे के पंजाबी सूबे के लिए हाँ पंजाबी को अलग रखने के लिए जो था संत फते सिंग थे इन्होंने जो है आमरन अंचन की जो थी गोशना की थी लेकिन ये आमलब ये अंचन जो था हो नहीं पाया था इसको स्थगित कर दिया गया स्थगित कर दिया गया था इसी तरह जो है 1965 में ही लोकसभा के जो ततकालीन अध्यक्ष थे उकम सिंग की अध्यक्षता में जो था पंजावी बाजन पर विचार करने के लिए एक संसद्य समीति का भी जो था गठन किया गया था तो ये कोशन आ सकता है कि उकम सिंग की अध 1966 की बात आती है 23 अपरेल 1966 इसमें क्या हुआ सरदार उकम सिंग की सिफारिश के आदार पर जो था सरकार में सर्वोचे नयले के नयाइधीश थे जेसी साहा इसकी अध्यक्षता में जो था पंजाब पुनर गठन सीमा आयोग का जो है गठन किया जिसको जेसी साह आयोग भी जो था गठन कर दिया था इसमें टोटल सी तीन सदश्य थे एक तो जैसी साह खुद थे ठीक है जो अध्यक्षते और सात में एमेम फिलिप और एस दत्तु इन तीन सदश्यों मतब इसका जो था गठन किया जिसके तह जो था हरियाना को फिर अलग वह था बनाया गया था ठ चीज़ याद रखिए 23 अप्रैल 1966 को जो था सीमा आयोग का गठन हुआ था और इसने जो भी अपनी रिपोर्ट थी ये 31 मई 1966 को पेश की थी ये पॉइंट भी इसमें आपको याद रखना है ठीक है इसमें देखे क्या थी जेसी सा आयोग में चंडीगड सहीत खरड तैसील नरायनगड इन छेत्रों को जो है अरियाना में शामिल करने की जोती शिफारिश की गई थी ठीक है उसके बाद देखे पंजाब पुनर गठन विदेएक ये कोशन पूछा जा चुका है कि लोग सबा में कब पारिद क्या गया था तो 18 सितंबर 1966 को जो है पंजाब पुनर ग गठन किस की शिफारिश पर हुआ तो सरदार हुकम सिंह की सिफारिश पर हुआ देखे और किस आयोग की स्वार हुदा जेसी सह आयोग की दोरा हुदा था ठीक है इसके बाद यो था एक नॉम्बर 1966 को अठार्मे संसो अधन के टाहित अर्यानाराज्या का जो था गठन हो ग प्रिश्टनन जो थे उस वक्त राष्टरपती थे और गठन जब हुआ तो हरियाना में total 7 जिली थे और गठन जो था यह 7-वेराध्ये के रूप में लूप में और किस संसोधन के तहट? 18-वे-18Sंसोधन के तहट हुआ थ जब गठन हुआ उस वक्त, हरयाना के हिस्से में कितना शेतरफल के कोडिंग देखे, तो कितना परसेंट आया था, 35.88% जो बाकी बच गया, वो सारा का सारा किसमे के हिस्से में चला गया था, पंजाब के हिस्से में, ठीक है, तो याद रखी, अर्याना का हिस्सा 35.88% था गठन के समय, ओके, गठन जब हुआ, उस वाक्त, जो विदानसभा सीट थी, वो कितनी थी, 34 सीट थी, ठीक है, 1960, नहीं, ए एक जो है, एंग्लो-इंडियन के लिए है, ओके, चली, अगला देखिए, हर्याना गठन के समय, कुल साथ जिले थी, यह जो थे, कुल साथ जिले थे, बाकी जिले जो थे, वो बाद में फिर बनते गए थे, ठीक है, उसके बाद देखिए, हर्याना जो था, यह बारतिय बना था, कौन सा राज्य बना था, बारतिय संग का सत्तरवा, वर्तमान में अगर हम बात करें, तो अर्याना में जो है, छे मंडल है, बाइस जिले है, तिराण में तैसीला और एक सो चारीस खंड है, ठीक है, जब अर्याना बना तो चार मंडल थे, घर, ठीक है, जब अर्य आते हैं वो आपको पता होने चाहिए तो करनाल में जो करनाल के आसपास लगते होंगे करनाल के पास देखे करनाल से पहले पानिपत और करनाल के आसपास ही कैथल तो करनाल कैथल पानिपत ये एक मंडल में आ जाएंगे फरीदाबाद में फरीदाबाद पलवल और नू आ जा वहाज सबसे पहला तो आपने देखा भी ओगा जैसे पुलिस के एक्जाम कोचा पूछा गया था कि किस मंदल में वह इस तरीके का को शर्वाद को शक्रापन पूछ सकते हैं साथ ही जले 9 तो से शौरी तक मंदल में सबसे जादए जिले हैं पांच जिले इसके अंडर में आत पड़ है राज के फूल कमल है और राज के बाशा कुन सी है हिंदी है ठीक है अर्याना जब बना तो उस वक्त का जो पहला गठित जिला था वो कौन सा था वो था जींद और उस समय का सबसे छोटा जिला भी कौन सा था गठन के समय जींद ही था और गठन के समय सबसे बड़ा जिला हिस्तार अबी हिस्तार सबसे बड़ा नहीं है अभी अगर हम देखे तो सबसे बड़ा कौन सा है सिरसा है हर्याना का शेत्रफल कितना है? 44212 वरक किलोमेटर है और ये बारत के शेत्रफल का 1.34% है अक्षांसे विस्तार की अगर हम बात करें तो अर्याना का अक्षांसे विस्तार 2749 से लेकर 34 तक है और दक्षांसे विदेशांतर की बात करें तो 2428 से लेकर 3736 तक है घ्रियाणा का आकार पूछा जाये तो विश्म बाँ स attends कोणिया पतंगाकार ये हरियाणा का अ कार है थेक है एक अर्याना जो है देश के उत्तरपश्यमी बाग में जो है इस्थित है से की अर्याना का प्रह्देश दवार किसको का जाते है और अर्याना का हृद् user hour किसको का जाता है जींद को का जाते है गठन के समय राश्टरपती हम पहले भी पढ़ चुके थे, डॉक्टर स्रुपली राधा कृष्णन थे, उपराश्टरपती डॉक्टर जाकिर हुसेन थे, प्रधान मंतरी उस वक्त श्रीमती इंद्रा गांदी थी, और लोगसभा अध्यक्ष कौन थे, हुकुम सिंग थे, ठ जाकिर हुसीन थे, उस वक्त राज्यसबा के अध्यक्ष थे, ठीक है, शेत्रपल की द्रिष्टी से, अर्याना का देष्च में जो है, इस्थान वो 20 isma है, और अगर, शेत्रपल की दृष्टी से देखें, तो अर्याना का सब्से बड़ा जिला कौनसा है, शिर्सा ही है, औ सबसे बड़ी तैसील अगर पूछी जाती है अर्याना की तो वह कौनसी है चर्खी दादरी और सबसे छोटी तैसील अगर आती है तो वह है पंचकुला विदानसभा शितर हम पहले ही पढ़ चुके कि सबसे बड़ा जो है वो लुहारू बिवाणी में हो जाएगा और सबसे छोटा कुणसा हो जाएगा बल्रामगड हो जाएगा तो वह हमने विदान सबा में पढ़ लिया था ठीक तो यह में इसमें डिसकस कर लिया है एक दो पो सिन्हाइओं के दौरां लोग सभा कॉन से चल रही थी तो तीसरी लोग सभा जो थी चल रही थी डिकर? टीसरी लोग 사वा थी नहीं कि ठीक है ठीक है हरियाना के जो है गठन के समय लोगसभा के अध्यक्ष हमने पड़े हैं लोगसभा के अध्यक्ष हुकम सिंग थे उपाध्यक्ष भी आप से पूछे जा सकते हैं तो उपाध्यक्ष कौन थे यहां पर सही हो जाएगा और हर्याना गठन के समय देश का जो मुख्या न्यायदीश था वो कौन था तो वो थे न्यायमूर्थी के सराव जो थे गठन के समय मुख्या न्यायदीश थे ठीक है तो यह दो-चार पॉइंट और इसमें याद रखिए गा तो गठन से यहां से पूछे जाते हैं बार-बार जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे पहले अलग अर्याना की मांग कब उठी थी तो 1907 में उठी थी तो नाइंटीन फोटी एट में किस ने उठाई थी पंजाबी नेता तारा सिंग ने किस समाचार पत्तर में उठाई थी यह पूछन आ सकता है कि 1857 की करांती से पहले अर्याना किस राज्य का इसा था तो अर्याना किस का हिसा था उत्तर परदेश के कानपूर का बाग था ठीक है और क्योंकि पंजाब में कब मिलाया गया गया था तो यह चीज हो जाएगी यहां पर ऑके 1857 की करांती के बाद अगर पूछा जाता है अर्याना को किस राज्य में मिलाया गया तो पंजाब राज्य में मिलाया गया था ठीक इसके अलावा जो कुशन आ सकता है अर्याना पंजाब सीमायों का गठन पूछा जा सकता है तो 23 अपरेल 1966 को जो था गठन किया गया था अध्यक्ष जेसी सा से टोटल 1949 को किया गया था उसके आदार पर किया गया था पंजाब को बाट दिया गया था पंजाबी शेत्रोर, Hindी शेत्रवे ठीक है हर्याना राज्य का अगठन कि सायोग की शिफारिश पर किया गया था तो फजल आयोग जो है सही हो जाए गया इस ठीक है झाल झाल झाल